हेलो व्यूवर्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से let's learn English में। हमने Day 13 के वीडियो में जाना था कि हम में जब कोई इंस्ट्रक्शन देता है तो वो किस तरीके से हमें बातें कहता है। वो डोंट का इस्तेमाल ज़रूर करता है। Don't wait for me, मेरे लिए इंतज़ार मत करना। Don't talk about that, उसके बारे में बात मत करो। Don't waste my time, मेरा टाइम वेस्ट मत करो। Don't go there, वहाँ मत जाओ। Don't move with them, वहाँ आना जाना छोड़ दो या उनके साथ आना जाना छोड़ दो। Don't ask me anything, मुझसे कुछ मत पूछो। Don't talk to me, मुझसे बात मत करो। Don't cry यानी मत रो। तो इस तरीके के कुछ वाक्यांश हमने Day 13 में पढ़े थे। आज Day 14 में हम कुछ ऐसा नया जानेंगे, कुछ ऐसे प्रश्न जिनका उत्तर केवल यस या नो में हो सकता है, हाँ या ना में। तो मैं कुछ ऐसे सवाल आपके सामने रखती हूँ। जब भी आपसे कोई ये पूछे is he your relative, यानी किसी इंसान के बारे में ये पूछे कि क्या ये आपका रिश्तेदार है, अगर वो है तो आप हाँ बोलेंगे, नहीं है तो आप ना बोलेंगे। यस और नो में ही आप इसका उत्तर दे सकते हैं। Is this Raj and Taj company, क्या ये कंपनी राज एंड ताज कंपनी है? यस है तो यस, नहीं तो no. Is this number 17, क्या ये नंबर 17 है? तो आप हाँ या ना में जवाब दे देंगे। Is this seat vacant, क्या ये सीट खाली है? Is this your first visit to Patna, क्या तुम पहली बार पटना जा रहे हो? Is this shop open, क्या ये शॉप खुली है? Is he at home, क्या वो घर पर है? Is it true, क्या ये सच है? Is the anybody inside, क्या कोई अंदर है? Is she your sister, क्या वो तुम्हारी बहन है? Is your wife employed, क्या तुम्हारी वाइफ वर्किंग है? Is this Dadar, क्या ये दादर है? Is this S three coach, क्या ये एस थ्री कोच है? Is your brother in Patna, क्या तुम्हारा ब्रदर जो भाई है वो पटना में है? Is he a school teacher, क्या वो एक स्कूल टीचर है? Is it useful. तो ये कुछ सवाल मैं आपको फिर से फोकस करके दिखा रही हूँ। इस तरीके के ज-, जो सवाल हैं आपसे आम बोलचाल में पूछे जाते होंगे और आपको पता लग गया है कि आपको कैसे जवाब देना है, या आपको अगर ये सवाल किसी से पूछने पड़े तो आप कैसे पूछेंगे। अंत में बस मैं आपको वही कहना चाहूँगी, please like, share and subscribe. Thank you.